नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आप सभी का आप ही के चैनल prachinupay में स्वागत है। अगर चैनल पर पहली बार आए तो Please Channel को subscribe करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। दोस्तों, आज मैं अक्षय तृतीया की कुछ ऐसी खास बातें आप लोगों से शेयर करूंगी जिनको करके आप अपने घर में मां लक्ष्मी का आगमन पा सकेंगे। प्रत्येक वर्ष वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को अक्षय तृतीया का पर्व मनाया जाता है। हिंदू धर्म में यह एक दिन एक विशेष महत्व रखता है। इस दिन को मुख्य रूप से धन की देवी मां लक्ष्मी की पूजा अर्चना की जाती है और ये करना बहुत लाभकारी सिद्ध होता है। तो चलिए मैं बताती हूँ अक्षय तृतीया की शाम को किन कार्य को करने से बचना चाहिए। दोस्तों, इस साल अक्षय तृतीया का पर्व 10 मई को मनाया जाएगा। इसे एक सर्व सिद्ध मुहूर्त भी माना जाता है क्योंकि इस दिन पर कोई भी शुभ या मांगलिक कार्य बिना शुभ मुहूर्त देखे किया जा सकता है। साथ ही इस दिन पर सोने चांदी के साथ साथ नई चीज़ों की खरीदारी करना भी शुभ माना जाता है। ऐसा करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है और साधक पर अपनी दृष्टि बनाए रखती है। वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तिथि तिथि शुरुआत 10 मई 2024 को प्रातः चार बज के सत्रह मिनट पर हो रही है। साथ ही इस तिथि का समापन 11 मई को रात्रि दो बजकर पचास मिनट पर होगा। ऐसे में अक्षय तृतीया का पर्व 10 मई शुक्रवार के दिन मनाया जाएगा। इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त इस प्रकार है। प्रातः पाँच बजकर तैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर अठारह मिनट तक। नाराज हो सकती है माँ अगर आप ये करेंगे तो। हिंदू मान्यताओं के अनुसार झाड़ू में माँ लक्ष्मी का वास माना गया है। वहीं शाम के बाद घर में झाड़ू लगाना शुभ नहीं माना जाता है। ऐसे में अक्षय तृतीया के दिन भूलकर भी शाम के बाद झाड़ू न लगाएं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी नाराज हो सकती है। कौन से ऐसे काम हैं जिनको करने से बचना चाहिए? अक्षय तृतीया माँ लक्ष्मी के लिए समर्पित माना जाता है। यही वह माना जा गया है कि माँ लक्ष्मी को स्वच्छता अति प्रिय है, इसलिए अक्षय तृतीया के दिन भूल कर भी घर में गंदगी या कूड़ा आदि नहीं फैलाना चाहिए, वरना लक्ष्मी जी आपकी चौखट से वापस लौट जाती हैं। आपको ये गलतियां नहीं करनी चाहिए। अक्षय तृतीया के दिन झगड़े आदि नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही इस दिन महिला और बुजुर्गों का अपमान भी ना करें। वहीं द्वार पर आए किसी जरूरतमंद या भूखे व्यक्ति को खाली हाथ ना भेजें। उन्हें अपना क्षमता अनुसार कुछ ना कुछ दान जरूर करें। इन कार्यों से मिलेगा आपको लाभ अगर आप ये कार्य करते हैं। यदि आप चाहते हैं कि मां लक्ष्मी का आपके घर में आगमन हो तो इसके लिए अक्षय तृतीया की शाम अपनी चौखट या मुख्य द्वार पर दिया जरूर जलाएं। इसके साथ ही अपने मुख्य द्वार पर अशोक के पत्तों से बना बंधनवार जरूर लगाएं।
दोस्तों, अक्षय तृतीया से कई मान्यताएं जुड़ी हुई हैं और कहानी भी जुड़ी हुई है। इसे भगवान परशुराम जयंती के रूप में भी मनाया जाता है। इतना नहीं, इस दिन भगवान विष्णु के छठे अवतार परशुराम के अलावा विष्णु के नर और नारायण अवतार के भी इसी दिन होने की मान्यता है। यही नहीं, त्रेता युग का आरंभ भी इसी तिथि से होने की मान्यता हो जुड़ी हुई है। मान्यता है कि इस तिथि को उपवास और स्नान दान करने से अनंत फल की प्राप्ति होती है। इस व्रत का फल ना कभी कम होता है न ही नष्ट होता है, इसलिए इसे अक्षय, कभी न नष्ट होने वाला तीर्थ कहा जाता है। इस दिन किए गए कर्म अक्षय हो जाते हैं। इस दिन शुभ कर्म ही करने चाहिए। अक्षय तृतीया के दिन धन प्राप्ति आदि के लिए लोग कई टोटके उपाय आजमाते हैं। यहाँ मैं आपको कुछ उपाय बताने जा रही हूँ। अक्षय तृतीया के दिन सोने चांदी की चीज़ें खरीदने का विधान है। आप भी बरकत चाहते हैं तो इस दिन सोने या चांदी की लक्ष्मी की चरण पादुका लाकर घर में रखें, इसकी नियमित पूजा करें। अक्षय तृतीया के दिन ग्यारह कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर पूजा स्थान में रखने से देवी लक्ष्मी आकर्षित होती हैं। देवी लक्ष्मी के समान ही कौड़ियों भी समुद्र से उत्पन्न हुई हैं। अक्षय तृतीया के दिन केसर और हल्दी से देवी लक्ष्मी की पूजा करने से आर्थिक परेशानियां दूर होती हैं। अक्षय तृतीया के दिन घर के पूजा स्थल पर एकाक्षी नारियल स्थापित करने से देवी लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। इस दिन पितरों की प्रसन्नता और उनकी कृपा प्राप्ति के लिए जल, कलश, पंखा, खड़ऊ, छाता, सत्तू, ककड़ी, खरबूजा, फल, शक्कर, घी आदि ब्राह्मण को दान करने चाहिए। इस दिन गौ, भूमि, तिल, स्वर्ण, घी, वस्त्र, धान्य, गुड़, चांदी, नमक, शहद और कन्या, यह बारह दाकी कल का महत्व है। सेवक को दिया गया दान एक चौथाई फल देता है। कन्यादान इन सभी दानों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, इसलिए इस दिन लोग शादी विवाह का विशेष आयोजन करते हैं। अक्षय तृतीया पर भक्त सुबह जल्दी उठते हैं, पवित्र स्नान करते हैं और नए कपड़े पहनते हैं। फिर वे घर के मंदिर में दीपक जलाते हैं और भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी की पूजा करते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस दिन इन देवताओं की पूजा करने से धन, समृद्धि और खुशी मिलती है। अक्षय तृतीया पर दान करने या परोपकार के कार्य करने की भी परंपरा है। जरूरतमंदों को भिक्षा देना और गरीबों को खाना खिलाना पुण्य कर्म माना जाता है, जो देने वाले की समृद्धि को कई गुना बढ़ा देता है। सोना खरीदना अक्षय तृतीया के दिन से जुड़ी एक महत्वपूर्ण परंपरा है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन सोना खरीदने से समृद्धि और धन की प्राप्ति होती है। बहुत से लोग सोने की महत्वपूर्ण खरीदारी जैसे गहने, सोने के सिक्के खरीदने के लिए इस दिन का इंतजार करते हैं। अक्षय तृतीया पूरे भारत में बहुत धूमधाम से मनाई जाता है। विभिन्न क्षेत्रों में यह विभिन्न किंवदंतियों से जुड़ा हुआ है और विभिन्न तरीकों से मनाया जाता है। उत्तर भारत के कई हिस्सों में लोग दिन भर का उपवास रखते हैं, दान करते हैं। पश्चिमी राज्यों में विशेषकर राजस्थान और गुजरात में बर्तन या चांदी की वस्तुएं खरीदने का रिवाज है। अक्षय तृतीया शाश्वत समृद्धि और सौभाग्य वादे के साथ एक ऐसा त्यौहार है जो साझा करने के और दान देने के भारतीय परंपरा से जुड़ा है। यह एक ऐसा दिन है जब लोग न केवल नई शुरुआत करते हैं बल्कि दान के कार्यों के माध्यम से सामाजिक कल्याण में भी योगदान देते हैं।
दोस्तों, ये Akshaya Tritiya पर कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ थी और कुछ उपाय थे जो मैंने आपसे शेयर किए हैं। ये वीडियो यहीं तक।